पीएम मोधी की ये बाते याद रखना आज मैं आपसे एक और आगर करूँगा आपने आज जो सिखा है वो आपके भविष्य का आधार जरूर बनेगा लेकिन आपको भविष्य के हिसाब से अपने कौशल को अपग्रेड भी करना ही पड़ेगा इसलिए बात जब स्कील की होती है तो आपका मंत्र होना चाहिए स्कीलिंग, रिस्कीलिंग और अफस्कीलिंग आप जिस किसी भी शेत्र में है उसमें क्या कुछ नया हो रहा है इस पर जरूर नजर रखें जैसे अगर किसी ने अटो मोबेल का सामाने कोर्स किया है तो उसे अब इलेक्टिक वेहिकल के हिसाब से खुद को रिस्कील करना होगा ऐसे ही हर खेत्र में चीजें तेजी से बदल रही है इसलिए आप अपनी स्कील को बदलते समय के हिसाब से अग्रेड करते रहें इनोवेट करते रहें अपने एक शेत्र में कौन सी नई स्कील सिखने से आपके काम की ताकत कई गुना बढ़ जाएगी ये जानना भी बहुत जरूरी होता है इसलिए नई स्कील भी जरूर सिखें और अपने ज्यान को साजा भी करें